जी दोस्तों, welcome to my channel जिसका नाम है Chai Pio Aur Seekho. और आज का हमारा टॉपिक है Invoice. और बैकग्राउंड का थोड़ा सा बैकग्राउंड बताते चलूं, आप में से कुछ लोगों को पता होगा जो तस्वीर मैंने लगाई है ये अर्देशिर कावसजी की है। बहुत ही फियरलेस राइटर थे, डॉन न्यूज़ में लिखते थे और इनका एक बड़ा मशहूर कोट है। जब इनसे बात हो रही थी किसी इंटरव्यू में तो किसी ने पूछा कि जी आप कहते हैं वो करप्ट है, ये करप्ट है, फलानी पे करप्शन के चार्जेस लगे, लेकिन प्रूफ कुछ नहीं हुआ, किसी के पास कोई एविडेंस नहीं आया। तो उस पर वो एक मजाक में उन्होंने कहा कि चोर कभी रसीद देता है, यानी कि अगर आपको हाई लेवल की करप्शन पकड़नी है तो आपको इनोवेटिव तरीकों से उसको अप्रोच करना होता है। प्रोसिक्यूशन उसकी बड़ी टेक्निकल होती है, लेकिन एक छोटा सा एक कॉन्टेक्स्ट अगर Invoice की बात हो रही हो तो एक करप्शन से भी इसका लिंक है। लेकिन अब हम चलते हैं Excel की तरफ, आइए देखते हैं कि Excel के अंदर Invoice किस तरह बनाई जा सकती है। जी दोस्तों, चलते हैं आज की एग्जांपल की तरफ। और ये आप देखेंगे कि मैंने एक बहुत ही बेसिक सा फॉर्मेट बनाया हुआ है Invoice का, जिसमें कि तीन चार कॉलम्स हैं। फॉर एग्जांपल एक सीरियल नंबर है आपकी Invoice में, अगर बहुत सारे लाइन आइटम्स हैं तो आप सीरियल नंबर देना एक अच्छा आइडिया होता है ताकि उसको रेफर किया जा सके। प्रोडक्ट कोड की मैंने एक कॉलम बनाया है, उस पर मैं अभी आता हूँ। और फिर प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन है, यूनिट प्राइस है, क्वांटिटी का कॉलम है जिसको मैं मैनुअली एंटर करूंगा, फिर टोटल का कॉलम है। अभी आप देख रहे होंगे कि not available errors आ रहे हैं। इसकी वजह यह है कि मैंने VLookup Formula इस्तेमाल किया हुआ है। मैं चाहता ये हूँ कि प्रोडक्ट कोड मैं चूज करूं और सारी इंफॉर्मेशन उसकी खुद ब खुद आ जाए, क्योंकि अक्सर ये होता है कि आपके पास इंफॉर्मेशन पहले से मौजूद होती है। फॉर एग्जांपल आप अगर दस बारह प्रोडक्ट्स बेचते हैं तो उनका आपको डिटेल्स पता होती है, उनकी प्राइस पता होती है, तो बार बार उसको मैनुअली एंटर करना अच्छा नहीं है और उसमें गलती के भी चांसेस हैं। तो इससे बहुत बेहतर तरीका ये है कि आप VLookup इस्तेमाल करें। इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा। और VLookup use करके फिर आप एक जगह सारी इंफॉर्मेशन डाल दें और VLookup इस्तेमाल करके वो इंफॉर्मेशन आप पुल अप किया करें या लुकअप किया करें, तो उससे गलती के चांसेस कम होते हैं। और अगर चेंज भी करना हो तो एक ही जगह चेंज करना पड़ेगा, हर जगह इंडिविजुअली चेंज नहीं करना पड़ेगा। दूसरी चीज मैं जो आपको रिकमेंड करूंगा Invoice के अंदर वो है ड्रॉप डाउन्स का इस्तेमाल। अगर आप आठ दस प्रोडक्ट्स बेचते हैं तो बजाय इसके कि आप उसका नाम मैनुअली लिखें जिसमें स्पेलिंग की मिस्टेक हो सकती है, कुछ और गड़बड़ भी हो सकती है, अगर आप ड्रॉप डाउन इस्तेमाल करेंगे तो आपको चूज करना पड़ेगा लिस्ट के अंदर, आपको टाइप नहीं करना पड़ेगा। तो जैसे ही मैं इसमें चूज करूंगा, मैंने तीन किस्म के प्रोडक्ट्स लिखे हैं, चाय वन, चाय टू, क्योंकि चैनल का कुछ ना कुछ चाय से लिंक है तो चाय वन टू थ्री मैंने चूज किया है। और जैसे ही मैं चाय वन चूज करूंगा तो VLookup जो है उसकी डिस्क्रिप्शन बता देगा, उसकी यूनिट प्राइस बता देगा। आइए देखते हैं। तो जैसे मैंने चाय वन चूज किया तो डिस्क्रिप्शन आ गई कि ये नॉर्मल चाय है, इसकी यूनिट प्राइस दस है। अब मैं टोटल में भी आप देखेंगे कि जीरो आ रहा है, एक Formula पहले से लिखा हुआ है, total is unit price multiplied by quantity. अब मैं क्वांटिटी लिखूंगा कि अगर मैं दो चाय मैंने ऑर्डर की है नॉर्मल तो बीस रुपए उसके चार्ज हो गए। आइए देखते हैं चाय टू। तो चाय टू मैंने जब चूज किया तो वो मसाला चाय निकली जो पंद्रह रुपए की है, और इसमें let's say quantity मैं वन करता हूं तो पंद्रह रुपए उसकी आपकी टोटल प्राइस आ गई है। और इसी तरीके से मैं चाय थ्री चूज करता हूं जो कि let's say दूध पत्ती है, उसकी प्राइस बीस रुपए है।
और ये मैं अगर तीन ऑर्डर करता हूँ तो साठ रुपए इसके हो जाएंगे। तो ये एक एग्जांपल है इनवॉइस की, और एंड में आप इसका एक ग्रैंड टोटल भी डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल उसके अंदर हम सिंपली ऑटो सम का Formula यूज़ कर लेंगे तो ये ग्रैंड टोटल 95 रुपीज़ बन गए। और इसको मैं थोड़ा सा बोल्ड करके दिखा सकता हूँ ताकि ये बड़ा क्लियरली नज़र आए। और ये एक बहुत छोटी सी एग्जाम्पल थी कि आप इनवॉइस किस तरीके से बना सकते हैं। ऑब्वियसली आपकी इनवॉइस में 10-20 लाइन आइटम्स भी हो सकते हैं, मल्टीपल पेजेस की भी इनवॉइस हो सकती है, लेकिन ये दो तीन मोटी मोटी चीज़ें इनवॉइस में होनी चाहिए। नंबर एक, अगर आपकी कंपनी का लोगो है तो आप लोगो उसमें डाल दें, या नाम डालना है तो नाम डाल दें ताकि क्लियरली पता चले कि ये इनवॉइस किस कंपनी से बिलोंग करती है। दूसरा, ड्रॉप डाउन्स का इस्तेमाल करें ताकि मैनुअली टाइप ना करना पड़े, गलती ना हो, उसमें स्पेलिंग मिस्टेक्स ना हो। और नंबर तीन, VLookup का इस्तेमाल करें क्योंकि आप सेंट्रली एक जगह पे इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे साइट पे ये की हुई है, ये किसी और शीट पे भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पे मैंने ये इंफॉर्मेशन स्टोर की हुई है कि चाय वन की डिस्क्रिप्शन क्या है, उसकी प्राइस क्या है। तो ये आपने कहीं ना कहीं स्टोर अगर की हुई है तो आप VLookup के जरिए इंफॉर्मेशन को पुल अप कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल चाय वन को मैं अगर चेंज करके चाय टू कर दूंगा तो वो खुद ब खुद अपडेट हो जाएगा। तो इससे गलती के चांसेस कम होते हैं और चीज़ें चेंज करना भी आसान होता है। एक जगह आप सेंट्रलाइज तरीके से चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। तो ये था आज का छोटा सा लेसन इनवॉइस के बारे में, और ये बड़ी बेसिक फॉर्मेटिंग थी इनवॉइस की। अगर आपको इससे कॉम्प्लेक्स कोई फॉर्मेटिंग करनी हो, आपकी इनवॉइस डिफरेंट फॉर्मेट की हो और आप जानना चाहते हो कि इसके क्या शॉर्टकट्स हो सकते हैं, तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको कुछ ना कुछ उसके शॉर्टकट्स बताऊं और बेहतर तरीके बताऊं उसको इस्तेमाल करने के, ताकि गलती के चांसेस कम से कम हो। आपको पता ही है कि जब इनवॉइस एक दफ़ा इशू हो जाती है कस्टमर के पास और अगर उसमें कोई मिस्टेक हो तो वो एक, एक तो आप पे अच्छा रिफ्लेक्शन नहीं आता और उसको रिकवर करना या उसको चेंज करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। तो इस वजह से इनवॉइस बनाते हुए ध्यान से काम लेना चाहिए और उम्मीद है कि आपको इस लेसन से कुछ मजीद आइडियाज़ मिले। ये था आज का छोटा सा लेसन, उम्मीद आपको पसंद आया। चैनल आइकन को क्लिक करके जरूर सब्सक्राइब करें और मजीद कुछ टॉपिक्स कवर करने हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं। मिलते हैं अगले लेसन में, शुक्रिया।